अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। माहिरा खान ने अपने करियर का आगाज़ बतौर विजय किया था। उसके बाद वो ड्रामों में काम करने लगी। माहिरा खान ने पाकिस्तानी ड्रामों में काम करने के साथ मुतअद्दिद पाकिस्तानी फिल्मों में भी काम किया है। माहिरा खान अपनी खूबसूरती और बेहतरीन अदाकारी की वजह से जानी जाती हैं। आइए आज की वीडियो में हम माहिरा खान के सुपर हिट ड्रामास के बारे में जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल कोक कहानी। कोक कहानी एक पुराना ड्रामा है। इसकी तेरह इकसात थी। ये ड्रामा सीरियल माहिरा खान का इब्तिदाई ड्रामा था। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसे शख्स के गिर्द घूमती है जो अपना होटल चलाता है। कुछ वजूहात की बिना पर होटल खसारे में चला जाता है तो उस शख्स की बेटी अपने दोस्तों के साथ मिलकर होटल में काम करती है। इस ड्रामे में माहिरा खान मेहमान अदाकारा के तौर पर पर्दा स्क्रीन पर जलवागर होती हैं। ये ड्रामा माहिरा के ड्रामा करियर का शुरू का है। टीवी सीरीज में एक नौजवान औरत जोया की जिंदगी की तफसील है जो अपने वालिद असफंद के दरमियान कशीदगी को दूर करने की कोशिश कर रही है, जो कराची शहर में एक रेस्टोरेंट चलाता है और वालदा माया फ्लोरिडा में रहने वाली एक फनकार है। ड्रामा सीरियल वरना। वरना माहिरा खान की एक मूवी है जो कि बहुत बार पाकिस्तानी ड्रामा चैनल्स पर नशर हो चुकी है। इसमें माहिरा खान ने लीड रोल प्ले किया था। कहानी एक रेप होने वाली लड़की के गिर्द घूमती है जिसका नाम सारा है। सारा अपने माजूर शौहर के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रही होती है जब गवर्नर का बेटा उसे अगवा करके ले जाता है और उसकी असमत दरी करता है। फिर वो सारा को घर वापस छोड़ जाता है। सारा को अदालत में भी इंसाफ नहीं मिलता। उसका बाप खुदकुशी कर लेता है। सारा की माँ मुल्क छोड़कर अमेरिका चली जाती है। गवर्नर का बेटा सारा से कहता है कि वो अपने माजूर शौहर से तलाक लेकर उससे शादी कर ले। सारा और उसके शौहर का रिलेशनशिप भी खराब हो जाता है। सारा को पूरी फिल्म में स्ट्रगल करते ही दिखाया गया है। Drama serial Mintu. Mintu film based drama है जो सादत हुसैन मिंटू की जिंदगी पर बनाया गया था। इसमें माहिरा खान ने मूंछों के साथ एक मदारी का रोल प्ले किया था जो बंदर के साथ गली गली फिर के लोगों को तमाशा दिखाता है। इससे पहले कभी भी माहिरा खान ने इस तरह का किरदार अदा नहीं किया था। इस ड्रामे को लिखा शाहिद नदीम ने था और डायरेक्टर मशहूर सरमद सुल्तान खोसट ने किया था। इसमें माहिरा खान ने काफी स्ट्रॉन्ग अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। ड्रामा सीरियल नियत। नियत में माहिरा खान का किरदार एक ऐसी लड़की का था जो पहली नज़र की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। आयला एक अमीर बाप की इकलौती बेटी है जिसके पास अमेरिका की नेशनैलिटी है। आयला पाकिस्तान से आए लड़के पर फिदा हो जाती है, मगर लड़के का वीज़ा ख़त्म होने के करीब होता है।
आयला सिकंदर को वॉशिंगटन में ही रोकने के लिए उसकी पेपर मैरिज एक लड़की से करवा देती है ताकि वो कुछ अरसे के बाद सिकंदर से शादी कर सके, मगर आयला का दोस्त और सिकंदर की बीवी उन दोनों के दरमियान फासले बढ़ा देती है। ड्रामा सीरियल शहरजाद। शहरजाद में माहिरा खान का किरदार एक ऐसी लड़की का है जो अपने आप में एक शख्स को आइडलाइज करना शुरू कर देती है। फलक जागती आंखों से ख्वाब देखने वाली एक आज़ाद ख्याल लड़की है। फलक फाइन आर्ट्स की तालबा है। जब फलक सलमान नामी लड़के से मिलती है तो उससे मोहब्बत करने लगती है। फलक को लगता है कि सलमान ही उसके तसव्वुराती शख्स जैसा है, मगर सलमान फलक से शादी करने में पसे पश्त में काम लेता है। फलक इस वजह से इश्क हकीकी की जानिब मुतवज्जह हो जाती है। शहरजाद में फलक के किरदार को अवाम में बहुत पजीराई मिली थी। ये माहिरा खान के शुरू के ड्रामे में से एक है। इस ड्रामे को मशहूर राइटर उमैरा अहमद ने लिखा था। ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारे। सदके तुम्हारे माहिरा खान का मास्टरपीस है। इसमें माहिरा खान का किरदार एक गांव की लड़की शन्नो का है, जिसकी मंगनी शहर में रहने वाले इसके कज़न खलील से हुई है। शन्नो को लगता है कि शायद खलील गांव की शन्नो से शादी पर राजी ना हो। शन्नो खलील से ज्यादा वाकिफ नहीं है, मगर शन्नो के तखील में खलील हमा वक्त मौजूद रहता है। खलील भी एक शादी में शन्नो को देखकर उसके सहर में गिरफ्तार हो जाता है। ड्रामा पुराने दौर में बनाया गया है जिसमें खतूत लिखे जाते हैं, जब मोबाइल या कंप्यूटर नहीं होते थे। इस ड्रामे को खलीलुर रहमान कमर ने लिखा है। ड्रामा सीरियल हम सफ़र। हम सफ़र में माहिरा खान खर्द नामी लड़की का किरदार अदा करती हैं, जिसकी शादी इमरजेंसी में अशर नाम के लड़के से हो जाती है। खर्द एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की है जिसको यूनिवर्सिटी जाकर पढ़ने का शौक होता है। शादी के बाद खर्द और अशर के दरमियान ताल्लुकात ठीक हो जाते हैं, लेकिन अशर की माँ खर्द को नापसंद करती है। वो अशर और खर्द के दरमियान गलत फहमियाँ बढ़ाकर उन दोनों को अलहदा कर देती है, मगर किस्मत खर्द को फिर अशर के दरवाजे पर ले आती है। हम सफ़र ड्रामे ने पाकिस्तान समेत बाहर के मुल्कों में भी बहुत पजीराई हासिल की। हम सफ़र माहिरा खान के बेहतरीन ड्रामों में से एक है। हम सफ़र ड्रामे की राइटर फरहत इश्तियाक है। ड्रामा सीरियल बिन रोए। बिन रोए ड्रामे में माहिरा खान ने सबा का किरदार अदा किया है। सबा एक ऐसी लड़की है जो दिल ही दिल में अपने कज़न इर्तिज़ा को पसंद करती है और उससे शादी करना चाहती है। सबा वक्तन फ़वक्तन इर्तिज़ा से अपनी मोहब्बत का इजहार करती रहती है, मगर इर्तिज़ा सबा की फीलिंग को समझ नहीं पाता। सबा अपनी मोहब्बत का इजहार करने वाली होती है जब इर्तिज़ा किसी और लड़की से मोहब्बत का दावा करता है और उससे शादी करने वाला होता है। इर्तिज़ा जिस लड़की को पसंद करता है वो लड़की सबा की कज़न निकल आती है। सबा ज़ाहिरी तौर पर दोनों की शादी और खुशियों की दुआएं भी देती है, मगर दोनों को खुश देखकर दिल में जलती भी है।
एक कार हादसे में इर्तिज़ा की बीवी मर जाती है। सबा इस हादसे का खुद को जिम्मेदार समझती है, मगर ड्रामे के आखिर में सबा की शादी इर्तिज़ा से हो जाती है। बिन रोए ड्रामे की राइटर भी फरहत इश्तियाक हैं। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे। माहिरा खान ने एक लंबे गैप के बाद इस ड्रामे में काम किया था। इस ड्रामे की राइटर भी उमैरा अहमद हैं। इस ड्रामे में माहिरा खान महरीन का किरदार अदा करती हैं, जो एक जॉइंट फैमिली में रहती है, मगर महरीन की अपनी कज़न के साथ ज़्यादा दोस्ती नहीं है। महरीन अपने आप में रहने वाली लड़की है जिसमें एतमाद की कमी है। असफंद अपना बदला लेने के लिए महरीन से शादी कर लेता है। शुरू में असफंद महरीन से बहुत नफरत करता है, मगर बाद में वो महरीन के साथ ठीक हो जाता है। ड्रामा सीरियल एक है निगार। एक है निगार ड्रामा सीरियल में निगार का किरदार माहिरा खान ने प्ले किया था। ये ड्रामा एक सर्जन जनरल डॉक्टर निगार जौहर की हकीकी ज़िंदगी पर बनाया गया है। इसमें निगार का रोल माहिरा खान ने अदा किया है। निगार एक ऐसी लड़की है जो अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा और मुनफरिद करना चाहती है। निगार को अपनी लाइफ में मायूसी नाकामी का भी सामना करना पड़ता है, मगर निगार अपने मकसद को हासिल करने की कोशिश में लगी रहती है। इस दौरान निगार की मुलाकात जौहर अली खान से हो जाती है। निगार जौहर से शादी कर लेती है। जौहर अली खान निगार को अपना करियर बनाने और अपने मकसद को हासिल करने में पूरी तरह से सपोर्ट करता है। निगार को आर्मी में जनरल डॉक्टर के ओहदे पर तरक्की मिल जाती है। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि माहिरा खान की ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।